आज के इस वीडियो में हम दो फोन्स को कंपेयर करेंगे। ये है सैमसंग का गैलेक्सी M15 5G और ये है दोस्तों vivo T3x 5G। अब दोनों फोन आपको 12 से 15 हज़ार के बीच में मिलते हैं, बट आफ्टर ऑल आपके लिए कौन सा बेस्ट वैल्यू फॉर मनी रहेगा अगर आपको जानना है वीडियो को पूरा देख लेना और अच्छा लगेगा यार वीडियो लाइक कर देना ताकि ये वीडियो चल जाए। चैनल पर नहीं होंगे सब्सक्राइब भी कर लेना। तो सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं प्राइसिंग एंड रैम वेरियंट्स के बारे में। तो यहाँ पर से आप देख सकते हैं प्राइसिंग डिटेल्स। अब यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा कि वीवो के T3x में ना आपको यहाँ पर फोर्टी वॉट का एडाप्टर देखने को मिल जाता है, type A to type C का केबल भी मिलता है और एक केस भी आपको दिया जाता है दोस्तों। तो ये सारे एसेसरीज ऑब्वियसली आपको सेम प्राइस में मिल जाएंगे, कुछ भी एक्स्ट्रा नहीं देना पड़ता है। और वैसे तो ये फ़ोन तेरह हज़ार में आया है, बट मैंने जो आपको प्राइसिंग दिखाया था तेरह हज़ार दो सौ निन्यानवे रुपया, तो उसमें होगा क्या ना कि आपको ये जो केबल मिलता है वो तो बॉक्स के अंदर मिल जाएगा, बट इस तरीके का एक एडाप्टर भी आपको दिया जाएगा जो कि पच्चीस वाट का है। तो ये लिमिटेड पीरियड के लिए ऑफर है। हो सकता है कि जो दो सौ निन्यानवे एक्स्ट्रा आप दे रहे हैं, हो सकता है कि बाद में ये ऑफर हटा दिया जाए, तो केवल आपको ये जो केबल मिलता है ना वही देखने को मिलेगा। तो फिर इसको आपको ना बाद में एक्स्ट्रा पैसे लगा के खरीदना पड़ेगा, तो ये चीज़ का ध्यान रखना। इसके साथ साथ दोस्तों एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि यहाँ पर से जो प्री अप्लाइड स्क्रैच गार्ड होता है ना वो सैमसंग के फ़ोन में लगा के नहीं दिया गया है, यही चीज़ वीवो के फ़ोन में आपको लगा करके दिया जाता है। और एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि दोनों फ़ोन में से कोई भी आप खरीदते हैं तो दोनों पॉलीकार्बोनेट, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं जस्ट मैंने अब इसको जस्ट क्लीन किया था, बट थोड़ा सा भी मैं इसको पकड़ता हूँ ना तो इस तरीके का यहाँ पर ना स्मजेस आ जाता है। बट ये जो फ़ोन है ये पूरी तरीके से मैट फिनिश के साथ आता है और यहाँ पर कोई भी फिंगरप्रिंट स्मजेस नहीं आता है। अलग अलग कलर्स में आपको दोनों फोन्स मिल जाते हैं दोस्तों। लेकिन यहाँ पर से अगर हम थिकनेस की बात करते हैं तो इस मामले में वीवो का थिकनेस बहुत ज़्यादा कम है एज कंपेयर टू यहाँ पर अगर आप सैमसंग को देखते हैं। हालांकि है तो दोनों फ़ोन के अंदर छः हज़ार एम एच की बैटरी, उस हिसाब से काफ़ी सही है, बट यहाँ पर से वेट बैलेंस एंड यहाँ पर जो आपको थिकनेस मिलता है वो वीवो के फ़ोन में काफ़ी कमाल का मुझे लगा दोस्तों। और अगेन मैं आपको ना दिखा देता हूँ कि इसका वेट किस तरीके से निकल के आता है, आप ही के सामने टेस्ट कर लेते हैं। तो सैमसंग के फ़ोन को आपका टेस्ट करके दिखाऊँ तो दो सौ अट्ठारह ग्राम है। यहीं पर से वीवो की बात करते हैं तो ये फ़ोन आपको ना दो सौ ग्राम के अप्रॉक्स देखने को मिलता है। सेम यहाँ पर से छः हज़ार एम एच की बैटरी होने के बावजूद, और इनफैक्ट आप चेक कर सकते हैं कि ये जो वीवो का फ़ोन है वो थोड़ा सा लंबा भी है, तो उस हिसाब से देखा जाए यहाँ पर वेट बैलेंस एंड जो थिकनेस का बैलेंस किया गया है वो वीवो के फ़ोन में ज़्यादा अच्छा आपको लगेगा। हालांकि पकड़ने में दोनों फ़ोन काफ़ी अच्छे लगते हैं, ये थोड़ा और ज़्यादा अच्छा इसलिए लगता है क्योंकि इसमें ना कर्व जो एजेस है ना वो थोड़े और बेटर हैं। बट अगेन आपको ना दोनों फ़ोन काफ़ी अच्छा लगेगा इन हैंड ग्रिप में, और ये फ़ोन ज़्यादा हल्का लगता है तो अगेन और ज़्यादा अच्छा फील कराता है। लेकिन ये ना कॉम्पैक्ट है, उस हिसाब से भी अच्छा है, तो वो आपको देखना पड़ेगा। यहीं पर से दोस्तों अगर राइट साइड की बात करते हैं तो दोनों में आपको पावर ऑन ऑफ का की मिलेगा और फिंगरप्रिंट सेंसर यहीं पर से डेडिकेटेड दिया गया है, वॉल्यूम अप एंड डाउन के की मिलेंगे। यहीं पर से अगर हम लेफ्ट प्रोफाइल की बात करते हैं तो दोनों में आपको सिम ट्रे देखने को मिलता है एंड दोनों ही फोन में आपको हाइब्रिड स्लॉट दिया गया है, तो एक बार में आप दो सिम कार्ड लगा सकते हैं या एक सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड लगा करके एक्सपैंड कर सकते हैं। यहीं पर से दोस्तों नीचे की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव एम जैक आपको दोनों ही फोन में मिल जाएगा, मेन माइक्रोफोन दिया गया है, टाइप सी का पोर्ट है और स्पीकर के वेंट्स आपको देखने को मिलते हैं दोनों फोन में। यहीं पर से दोस्तों ऊपर की बात करते हैं तो यहाँ पर से सैमसंग के अंदर आपको सेकेंडरी नॉइस कैंसिलेशन मिलता है, वीवो के अंदर आपको ऐसा कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। अगर बैक की बात करते हैं दोस्तों तो यहाँ पर से आपको ना कैमरा का जो सेटअप है वो सैमसंग में थोड़ा बेहतर दिया गया है, ट्रिपल कैमरा का सेटअप दिया गया है विथ वाइड लेंस। बट यहीं पर से वीवो की बात करते हैं तो आपको सिंगल 50 मेगापिक्सल का ही यूजफुल सेंसर दिया गया है। खैर फ्रंट की बात करते हैं तो यहाँ पर से थोड़ा सा डिफरेंट सेटअप है। अगर मैं आपको दिखाऊं दोस्तों तो आप देख सकते हैं यहाँ पर से तेरह मेगापिक्सल मिलता है और इस फोन में आपको ना एट मेगापिक्सल दिया गया है। और एक चीज़ आप नोटिस कर सकते हैं कि जो सैमसंग का फ़ोन का बेजल्स है और ऊपर जो टीयर ड्रॉप नॉच दिया गया है वो थोड़ा सा ओल्ड स्कूल डिज़ाइन लगता है। एंड इनफैक्ट इसके जो बेजल्स हैं, जो चिन आपको मिलते हैं वो बहुत ज़्यादा बड़े देखने को मिलते हैं। यही चीज़ वीवो ने बहुत ही अच्छा काम किया है, फ्रंट से भी इसकी लुक काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो ये थोड़ा पुराना फील कराता है और यहाँ पर ना ये इस मामले में थोड़ा बेहतर हो जाता है क्योंकि पंच होल ये सब ना थोड़ा अच्छा लगता है लुक वाइज। हालांकि एक चीज़ आप नोटिस कर सकते हैं, दोनों फोन में मैंने फोर के वीडियो प्ले किया है जो कि एचडीआर के साथ आता है, तो यहाँ पर एचडीआर का सपोर्ट नहीं है बट अप टू फोर के मैं प्ले कर सकता हूँ। यहाँ पर से सैमसंग के फोन में भी सेम वीडियो प्ले हो रहा है बट फोर के का ऑप्शन नहीं दिखाया जा रहा है और एचडीआर का भी ऑप्शन नहीं दिख रहा है। हालांकि डिस्प्ले के स्पेसिफिकेशन यहाँ पर से आप देख सकते हैं दोस्तों, सैमसंग के फोन में आपको यहाँ पर से एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलता है, तो इसकी वजह से आप देख सकते हैं जो ब्लैक्स है एंड जो कलर है वो बहुत ही अच्छा पॉप होकर के आता है एज कंपेयर टू वीवो, जो कि आप यहाँ पर क्लियरली देख सकते हैं दोस्तों। एंड यहाँ पर से अगर हम ब्राइटनेस की बात करते हैं तो इस मामले में यहाँ पर से आप देखते हैं तो वीवो थोड़ा बेहतर निकल के आता है, विजिबिलिटी यहाँ पर अच्छी आपको मिलेगी अगर आप धूप में देखते हैं तो। और अगर रिफ्रेश रेट की बात करते हैं तो सैमसंग में आपको 90 हर्ट्ज का ऑप्शन मिलता है और यही चीज़ अगर आप वीवो में देखते हैं तो 120 हर्ट्ज का ऑप्शन देखने को मिलता है। यूआई में यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों 120 हर्ट्ज एंड 90 हर्ट्ज अच्छे से काम करता हुआ दिख जाएगा। यहीं पर से अगर आप क्रोम ब्राउजर ओपन करते हैं तो यहाँ पर भी अच्छे से ये काम कर रहा है, जो कि आप देख सकते हैं। ऑब्वियसली 120 हर्ट्ज डेफिनेटली आपको अच्छा फील करा सकता है। और यहाँ पर से दोस्तों अगर हम यूट्यूब की बात करते हैं तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं जो हायर रिफ्रेश रेट कंपनी ने दिया है अकॉर्डिंगली यहाँ पर से अच्छे से काम करते हुए दिखते हैं। अब चलो बात कर लेते हैं दोनों के प्रोसेसर को लेकर के। तो सैमसंग में आपको मीडियाटेक डायमेंसिटी 6100 प्लस मिलता है, यहीं पर से वीवो के अंदर आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन और ये फोर एन एम पे आता है, ये सिक्स एन एम पे आता है, तो इससे यार बैटरी में डिफरेंसेस तो आएगा ही। लेकिन अगर एंटूटू स्कोर्स की बात करते हैं तो इस मामले में अगेन वीवो का फोन आगे निकल जाता है बहुत ज़्यादा मार्जिन से, जो कि आप देख सकते हैं। और स्टोरेज के स्पीड टेस्ट भी हमने किए थे दोस्तों, उसमें भी आप देख सकते हैं जो वीवो का फ़ोन है वो बहुत ज़्यादा आगे लीड लेता हुआ दिख रहा है। ऑब्वियसली मेरे पास ये हायर वाला मॉडल है एट जी बी के साथ, ये बेस मॉडल है तो उस हिसाब से थोड़ा फ़र्क आएगा। बट हाँ, अगर आप नॉर्मली भी देखोगे ना तो ऑब्वियसली वीवो के फ़ोन में आपको गेमिंग ये सब ज़्यादा अच्छा मिलेगा। हालांकि ये फ़ोन सिक्सटी एफ पी एस तक जा सकता था बट कंपनी वाले ने फोर्टी एफ पी एस पर लॉक करके रखा है बी जी एम आई पे। और गेमिंग टेस्ट जब हमने वीवो के फ़ोन में किया था भाई, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस मिल गया था। ऑब्वियसली फोर्टी एफ पी एस के हिसाब से ही मैं आपको बता सकता हूँ। और सैमसंग के फ़ोन में भी ना आपको फोर्टी एफ पी एस का ही ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर भी गेमिंग आप डिसेंट लेवल पे कर सकते हैं। तो मैं इतना बोलूंगा कि देखो ग्राफिकल गेम्स जो होते हैं लाइक आपको बी जी एम आई ये सब गेम खेलने का ऑप्शन तो मिल रहा है, बट 40 FPS में मतलब आप उसी लेवल का एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं। और बेसिक हीटिंग तो यार दोनों ही फोन में आपको देखने को मिलती है। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों दोनों फोन के कैमरा को लेकर के। तो यहाँ पर से ना आपको पीछे के तरफ से सैमसंग में थोड़े बेहतर कैमरा सेंसर्स दिए गए हैं जो कि आप देख सकते हैं। एंड फ्रंट में यहाँ पर से आप देखते हैं तो अगेन सैमसंग में आपको 13 मेगापिक्सल मिलता है, वीवो के अंदर आपको 8 मेगापिक्सल दिया गया है। जो कैमरा से हमने सैंपल्स क्लिक किए थे दोस्तों वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। तो आप देख सकते हैं डिटेल्स दोनों फोन के आपको अच्छे देखने को मिल जाते हैं डे लाइट कंडीशन में। हालांकि सैमसंग के अंदर आपको वाइड लेंस दिया गया है और 1x भी दिया जाता है, इसके साथ साथ 2x का ऑप्शन है। यहीं पर से वीवो के फोन में 1x एंड 2x का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो यहाँ पर से पिक्चर्स आप देख सकते हैं, डिटेल्स अच्छे निकल के आते हैं। और फ्रंट कैमरा में यहाँ पर से अगर आप देखते हैं तो नो डाउट आपको सैमसंग थोड़ा बेहतर देखने को मिलता है। हालांकि फील्ड ऑफ व्यू थोड़ा कम है but I think that is okay, क्योंकि आपको डिटेल्स अच्छे देखने को मिलते हैं जो कि आप देख सकते हैं। अब कैमरा मोड्स की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं point five X, one X and two X का ऑप्शन मिलता है सैमसंग के अंदर। वीडियो ऑप्शन मिल जाता है। मोर ऑप्शन के अंदर आप यहाँ पर से देख सकते हैं दोस्तों नाइट ऑप्शन ये सब भी देखने को मिल जाता है। यहीं पर से दोस्तों अगर बात करते हैं पोर्ट्रेट मोड की तो आप देख सकते हैं फन मोड भी आपको दिया गया है, तो इसमें भी आप चीज़ों को क्रिएट कर सकते हैं। और वीडियोस की बात करते हैं तो यहाँ पर से आपको 1080 30 FPS का ऑप्शन मिलेगा रियर कैमरा से, और फ्रंट कैमरा अगर आप स्विच करते हैं तो सेम आपको 1080 30 FPS का ऑप्शन मिलता है। EIS का भी सपोर्ट आपको दिया गया है जो कि काफ़ी सही है। और यहीं पर से अगर आप वीवो के फ़ोन में देखते हैं तो फोटो मोड दिया गया है, वीडियो मोड है, इसके अलावा मोर मोड के अंदर ये सारे ऑप्शंस देखने को मिल जाते हैं दोस्तों। और यहाँ पर से पोर्ट्रेट है, इसके अलावा नाइट ऑप्शन भी आपको देखने को मिल जाता है। जहाँ तक रही बात दोस्तों वीडियोग्राफी की, तो यहाँ पर से एक ही बार में मैं आपको दिखा देता हूँ। रियर कैमरा में आप 4K तक शूट कर सकते हैं, फ्रंट कैमरा से आप 1080 30 FPS पे शूट कर सकते हैं। चलो जो हमने रिकॉर्डिंग किया था वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ।
और ये है दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरा का वीडियो सैंपल फुटेज। मैं देख रहा हूँ कि सैमसंग में जो रेजोल्यूशन की वजह से शायद थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा लग रहा है, बाकी आप तो बेहतर जज कर ही सकते हो। नॉर्मली मैं चल रहा हूँ, स्टेबलाइजेशन डिसेंट है दोनों ही फ़ोन का, बाकी तो आप बेहतर जज कर ही सकते हो। और ये है दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन के बैक कैमरा का वीडियो सैंपल फुटेज जो कि आप देख सकते हैं। नॉर्मली मैं यहाँ पर से चल रहा हूँ और किस तरीके से लाइट बैलेंस हो रहा है उसका अंदाज़ा अगेन आपको मिल रहा होगा दोस्तों। डायनामिक रेंज भी, साथ ही साथ स्टेबलाइजेशन का भी अंदाज़ा मिल रहा होगा। मैं देख रहा हूँ कि फुटेज तो अच्छा स्टेबलाइज होकर आ रहा है, बाकी आप बेहतर जज कर ही सकते हो।
तो सारे फोटोज़ एंड वीडियोस देख करके आपने तो जज कर ही लिया होगा, बट ओवरऑल अगर मैं आपको बताऊं तो वीवो के फ़ोन में एक एक्स्ट्रा एज यही है कि 4K रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपको दिया गया है। लेकिन इसके अलावा अगर आप बाकी चीज़ों को देखते हैं तो कैमरा वाइज तो यहाँ पर से ना कहीं ना कहीं सैमसंग एज ज़रूर ले लेगा। फ्रंट कैमरा में भी आपको डिटेल्स अच्छे देखने को मिलते हैं एंड बैक कैमरा में भी वाइड लेंस है, तो इस वजह से मैं बोल रहा हूँ। हालांकि दोनों फोन में मैंने हंड्रेड परसेंट वॉल्यूम पे सेट कर दिया है। अब चलो देखते हैं मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस कैसा निकल के आता है।
तो देखो यहाँ पर ना आपको डुअल स्पीकर देखने को मिलता है, तो इसकी वजह से डेफिनेटली ये अच्छा एक्सपीरियंस कराता है। बट ये सिंगल स्पीकर होने के बावजूद ना बहुत ज़्यादा लाउड भी है और बेस की क्वालिटी यहाँ पर बहुत ज़्यादा अच्छी लगी मुझे। इनफैक्ट एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहूँगा कि डॉल्बी एटमॉस का सपोर्ट यहाँ पर से आपको देखने को मिल जाता है इस फोन के अंदर दोस्तों, जो कि सैमसंग के अंदर दिया गया है, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ये चीज़ यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलता है। तो यहाँ पर जो वायर्ड ईयरफोन ये सब होते हैं ना, उससे थोड़ा बेहतर एक्सपीरियंस मिल जाएगा इन टर्म्स ऑफ साउंड। लेकिन हाँ, ओवरऑल अगर आप देखते हैं तो डुअल स्पीकर थोड़ा बेहतर तो हो ही जाता है इस प्राइस के हिसाब से। अब यहीं पर से दोस्तों सॉफ्टवेयर की बात करते हैं तो दोनों फोन में आपको out of the box Android 14 देखने को मिलता है। और अच्छी बात यह है कि सैमसंग के फोन में ना आपको 4 इयर्स का ओएस अपडेट देखने को मिल जाएगा और यहीं पर से वीवो के फोन में ना केवल 2 साल का अपडेट मिलेगा। तो इस मामले में सैमसंग डेफिनेटली आगे रहेगा। इसके अलावा दोस्तों जो यहाँ पर वीवो का फोन है उसमें फन टच ओएस दिया गया है और सैमसंग के फोन में वन यूआई दिया गया है, तो ऑब्वियसली कुछ कुछ फीचर्स मिलेंगे लाइक नॉक सिक्योरिटी ये सब मिल जाता है। इसके साथ साथ आपको सैमसंग वॉलेट का ऑप्शन मिलता है इसके अंदर। लेकिन अगर हम ब्लोटवेयर एंड यहाँ पर से अगर बात करते हैं एक्स्ट्रा ऐप्स की, तो ऑब्वियसली आपको दोनों फोन में मिलता है दोस्तों। यहाँ पर से सैमसंग में भी ना बहुत ही अलग अलग फोल्डर्स के अंदर बना करके दिया गया है ये चीज़, और इसको ना आपको पर्सनली अनइंस्टॉल करना पड़ेगा तब जाकर के आपको क्लीन एक्सपीरियंस मिलेगा। सेम गोज विथ वीवो के फ़ोन में, यहाँ पर भी हॉट ऐप्स, हॉट गेम्स ये सब मिलते हैं और बहुत सारे कचड़े आपको दिए गए हैं, तो उसको आपको खुद से अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। तो दोनों फ़ोन क्लीन नहीं है, ये चीज़ का ध्यान रखना। लेकिन सॉफ्टवेयर अपडेट के मामले में सैमसंग थोड़ा सा बेहतर रहेगा क्योंकि यहाँ पर से ज़्यादा अपडेट्स आपको मिलेगा। और अगर वाइब्रेशन फीडबैक की बात करते हैं तो सैमसंग में आप इसे कस्टमाइज कर सकते हैं दोस्तों। यहाँ पर से इसे आप ऑन ऑफ कर सकते हैं वीवो के फ़ोन में। और मैंने यहाँ पर से चेक कर लिया, अगर मैं आपको ऑनेस्टली बताऊं तो सैमसंग में थोड़ा सा ज़्यादा फील होता है, लेकिन हाँ दोनों ही फोन में ना आपको स्प्रिंगी वाली इफेक्ट मिलती है। यहीं पर से दोस्तों अगर हम सिक्योरिटी फीचर की बात करते हैं तो साइड की तरफ से आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है। देखो मैं टच करके दिखाता हूँ, सेम टाइम पे मैंने कोशिश किया है टच करने का और दोनों काफ़ी अच्छे से काम करते हैं। यहीं पर से जो फेस अनलॉक फीचर है दोस्तों वो यहाँ पर से ना सैमसंग का थोड़ा सा स्लो लगता है, जो कि आपने देख लिया। अब नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों चार्जिंग वाइज। तो यहाँ पर से जो वीवो का फोन दिया गया है उसमें आपको छह हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है एंड 44 वाट का एडाप्टर दिया जाता है बॉक्स के अंदर ही। तो इससे आप चार्ज अगर करते हैं तो लगभग एक घंटा पंद्रह मिनट के आसपास का टाइम लग जाता है। और अगर आप यहाँ पर से सैमसंग को देखते हैं तो बॉक्स के अंदर लिमिटेड पीरियड के लिए ये 25 वाट का एडाप्टर तो दिया जा रहा है। अब देखो इससे अगर आप चार्ज करते हैं ना तो इस फोन को चार्ज होने में लगभग दो घंटे के आसपास का टाइम लगता है, छह हज़ार एम एच की बैटरी को कंसिडर करते हुए मैं बता रहा हूँ। और बैकअप की बात करते हैं तो देखो यहाँ पर फोर एन एम का प्रोसेसर है, ये सिक्स एन एम के साथ आपको मिलता है, लेकिन ये एमोलेड डिस्प्ले है, ये I P S panel के साथ आता है। तो यहाँ पर से मोर ओवर अगर आप देखते हैं तो आप मान सकते हैं इसमें आपको ना थोड़ा बेहतर एस ओ टी मिल जाता है, क्योंकि यहाँ पर मैंने ये चीज़ प्रैक्टिकल यूज़ करके भी चेक किया है। हालांकि हाँ जो ब्लोटवेयर ये सब है ना उसको मैंने हटा दिया था। तो ये डिपेंड करेगा कि आप कितना गेमिंग करते हो, किस तरीके से यूज़ करते हैं। बट हाँ ये आपको ना लगभग एट आवर्स मैक्स आपको एस ओ टी दे देता है और ये लगभग आपको ना सेवन आवर्स के आसपास का स्क्रीन ऑन टाइम दे देगा। यहीं पर से दोस्तों अगर हम 5G की बात करते हैं तो दोनों फोन में आपको 5G मिलता है। हमने अलग अलग टाइम पे टेस्ट किया था, उसका रिजल्ट आप देख लो। और कॉलिंग के लिए दोस्तों आपको सैमसंग के अंदर सैमसंग का डायलर देखने को मिलता है और इससे भी आप चाहो तो चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। सेम गोज विथ वीवो के फोन में, यहाँ पर से आपको इसका खुद का डायलर मिलता है, तो यहाँ पर से भी आप चुपके से कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं। लेकिन हाँ, सैमसंग के फोन में आपको मोशन सेंसर के थ्रू स्क्रीन ऑन और ऑफ होता है कॉलिंग के दौरान, लेकिन यहीं पर से वीवो के फोन में डेडिकेटेड प्रॉक्सिमिटी सेंसर मिलता है और इसकी हेल्प से स्क्रीन ऑन ऑफ होता है। अब चलो कुछ एक्स्ट्रास की बात कर लेते हैं। तो सार वैल्यू आप देख सकते हैं दोस्तों, आपको लिमिट में देखने को मिलते हैं दोनों फोन के। इसके अलावा दोस्तों वाइड वाइन L1 का सर्टिफिकेशन आपको दोनों फोन में देखने को मिल जाता है। सेंसर की बात करते हैं तो सारे यूजफुल सेंसर आपको दोनों ही फोन में देखने को मिल जाता है दोस्तों। और इसके अलावा सैमसंग के अंदर ना आपको एफएम रेडियो का भी सपोर्ट देखने को मिलता है, तो आप इसको यूज कर सकते हैं। इस फोन के अंदर ये नहीं दिया गया है। इसके अलावा अगर हम एनएफसी की बात करते हैं तो दोनों ही फोन में आपको ये चीज नहीं दिया जाता है दोस्तों। और रैम एक्सपैंड करने का ऑप्शन आपको दोनों फोन में देखने को मिल जाता है। इसके अलावा एक बेसिक चीज मिसिंग है सैमसंग के फोन से, जो कि आप देख सकते हैं कि स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन आपको नहीं दिया जाता है, लेकिन इस फोन के अंदर आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग मिल जाता है। इसके अलावा आईपी रेटिंग की बात करते हैं तो वीवो वालों ने बताया है IP64 की वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस यहाँ पर आपको मिलती है। इस फोन की आईपी रेटिंग की जानकारी मेरे पास नहीं है। तो मैंने आपको दोनों फोन के रिगार्डिंग सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया। प्राइसिंग डिटेल्स आप देख लो, ऑब्वियसली हजार डेढ़ हजार तक के डिस्काउंट आपको मिल जाएंगे। और हाँ, आपको ना Unboxed Unit बाय करना होगा तो मेरे वेबसाइट पे जाकर के जरूर चेक कर लेना। अगर प्राइस थोड़ा सा ऊपर लगेगा या नीचे लगेगा जो भी होगा तो आप मुझे व्हाट्सएप में प्लीज कॉन्टैक्ट कर लेना, देन पे करके आप बाय कर सकते हैं। अब मुद्दे पे बात करते हैं कि आफ्टर ऑल दोनों में से कौन सा फोन आपको खरीदना चाहिए। तो प्राइसिंग डिटेल्स काफी हद तक सिमिलर है, उसको हम साइड में रखते हैं। तो देखो, अगर आप यहाँ पर से वीवो का फोन खरीदते हैं तो ऑब्वियसली प्रोसेसर थोड़ा आपको ना बेहतर देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ बॉक्स के अंदर आपको सब कुछ दे दिया गया है जो कि काफ़ी सही है। फोन पतला भी है और हल्का भी है, ये भी एक इसका प्लस पॉइंट हो जाता है दोस्तों। तो ये सारे चीज़ इसके अच्छे हैं और साथ ही साथ आपको 4K रिकॉर्डिंग का भी ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो ये उस लिहाजे से अगर आप देखते हैं तो आई थिंक आप इसके साथ जा सकते हैं। मैं आपको सजेस्ट करूंगा दोनों में से कोई भी फोन आप खरीदो भाई, सिक्स जी बी इज एनफ, क्योंकि एट जी बी के साथ अगर आप जा रहे हो तो फिर यार उस प्राइस में ना आपको थोड़े और बेहतर फोन्स मिल जाते हैं। बट यहीं पर से अगर आप सैमसंग को देखते हैं तो ये किन किन मामलों में बेहतर हो जाता है। यहाँ पर से कैमरा आपको यूजफुल देखने को मिल जाता है, साथ ही साथ एमोलेड डिस्प्ले आपको दिया जाता है दोस्तों इस फोन के अंदर, और यहाँ पर से ना अपडेट्स आपको ज़्यादा देखने को मिलेंगे, तो ये इसके प्लस पॉइंट हो जाते हैं। बट थोड़ा मोड़ा यहाँ पर से देखने वाली बात होगी कि यार लुक इसका थोड़ा ना उतना अट्रैक्टिव नहीं लगता है, फोन थोड़ा मोटा ये सब लगता है, तो वो सारे इसके पॉइंट्स हो जाते हैं। और अगर आपके लिए ये सारे पॉइंट्स ज़्यादा मैटर नहीं करता है तो फिर आप सैमसंग को भी देख सकते हैं। हालांकि गेमिंग वाइज मैं तो फिर वीवो को ही सजेस्ट करना पसंद करूंगा, जस्ट बिकॉज यहाँ पर से जो स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन का प्रोसेसर यूज़ किया गया है वो ज़्यादा पावरफुल है, जो कि आपने देखा भी होगा दोस्तों, गेमिंग वाइज के हिसाब से मैं बता रहा हूँ।
और ओवरऑल अगर आपको देखना है गेमिंग ये सब करने के लिए तो वीवो को देखो, और बाकी सॉफ्टवेयर ये सब का एक्सपीरियंस आपको थोड़ा डिफरेंट लेवल पे चाहिए, कैमरा एंड एमोलेड डिस्प्ले, तो फिर सैमसंग एक अच्छा ऑप्शन हो जाता है। और दोनों फ़ोन में से कोई भी आप खरीदते हैं, अगर आपके लिए जो प्रायोरिटी मैंने आपको बताया अकॉर्डिंगली, तो डेफिनेटली आप रिग्रेट नहीं करने वाला हूँ, इतना मैं बोल सकता हूँ। हालांकि एक चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि वीवो का फ़ोन मुझे ब्रांड ने सेंड किया था और सैमसंग का फ़ोन मैंने खुद बाय किया था, तो मैं हमेशा आपके साथ ट्रांसपेरेंसी रखता हूँ दोस्तों। तो इसी बात पर वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और ऐसा बिल्कुल मत सोचना कि मैंने किसी एक ब्रांड के लिए फेवर किया है, जो जहां पर सही था वही मैंने आपके साथ शेयर किया है। बाकी कमेंट करके बताओ कि आप दोनों में से कौन सा फ़ोन खरीदोगे। वीडियो अच्छा लगा है लाइक कर देना, चैनल पर नहीं होगे सब्सक्राइब करके जाना। So thanks a lot for watching.